नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। आई होप आपको पसंद आए। 1977 में बॉक्स ऑफिस पर इस डायरेक्टर का बजा था डंका, एक साथ दे डाली थी चार ब्लॉकबस्टर फिल्में। जब भी कभी हम 70 से 80 के दशक के Bollywood डायरेक्टर्स की बात करते हैं तो उनमें मनमोहन देसाई का नाम सबसे आगे आता है। ये वही फिल्म डायरेक्टर थे जिन्होंने साल 1977 में Amitabh Bachchan और धर्मेंद्र के साथ मिलकर बॉक्स ऑफिस पर लगातार चार ब्लॉकबस्टर फिल्में दी थी। नंबर वन की बात करें तो Amar Akbar Anthony, मनमोहन देसाई की यह फिल्म साल 1977 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनकर उभरी थी। इस फिल्म ने रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर हंगामा मचा दिया था। दर्शकों को यह फिल्म बेहद पसंद भी आई थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan, vinod Khanna, Rishi Kapoor, neetu singh, parveen Babi, शबाना आजमी, निरूपा रॉय, प्राण और जीवन भी अहम भूमिकाओं में नजर आए थे। नंबर दो की बात करें तो धर्मवीर, मनमोहन देसाई की यह फिल्म इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आती है, यानी कि साल 1977 में यह फिल्म दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। इस फिल्म को लेकर दर्शकों के बीच काफी चर्चाएं भी थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज के साथ ही हंगामा मचाने वाली फिल्म भी बनी थी। इस फिल्म में धर्मेंद्र, जीनत अमान, जितेंद्र, neetu singh और प्राण भी अहम भूमिकाओं में थे। नंबर तीन की बात करें तो परवरिश, मनमोहन देसाई द्वारा निर्देशित यह फिल्म साल 1977 की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। यह फिल्म रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी। Amitabh Bachchan, vinod Khanna, neetu singh, शबाना आजमी, शम्मी कपूर, kadar khan और अमजद खान स्टारर यह फिल्म रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दर्शकों ने इस फिल्म पर भी अपना जमकर प्यार लुटाया था। नंबर चार की बात करें तो चाचा भतीजा, इस फिल्म को भी मनमोहन देसाई ने ही डायरेक्ट किया था। धर्मेंद्र, हेमा मालिनी, रणधीर कपूर और योगिता बाली स्टारर यह फिल्म साल 1977 की पांचवी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनकर सामने आई थी। इस फिल्म ने भी रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर अपना तहलका मचाना शुरू कर दिया था। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.